दमोह जिले के बटियागढ़ थाना अंतर्गत बटियागढ़ बस्ती में लिम्बरदार लोधी परिवार में एक गैस सिलेंडर के फट जाने के बाद एक बुजुर्ग, एक अधेड़ महिला सहित तीन बच्चों के घायल हो जाने का सनसनीखेज घटनाक्रम सामने आया है। जानकारी के मुताबिक जब एक ही परिवार के यह लोग घर में खाना बना रहे थे, उसी दौरान लोकल कंपनी का गैस सिलेंडर में ब्लास्ट हो गया, वह फट गया और गैस सिलेंडर के फट जाने के बाद एक बुजुर्ग महिला सहित एक और महिला तथा तीन बच्चे इसकी चपेट में आ गए। आसपास के लोगों को घटना की जानकारी मिलने के बाद तत्काल ही इन्हें बटियागढ़ के सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र में इलाज के लिए लाया गया। वहीं उसके बाद इन्हें दमोह जिला अस्पताल रेफर किया गया है। हालाँकि सभी लोग घायल हुए हैं और सभी का इलाज किया जा रहा है। इस मामले पर थाना प्रभारी ने जानकारी दी। लेकिन इस मामले में सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि लोकल कंपनी के गैस सिलेंडर का प्रयोग करने के चलते यह बड़ा हादसा सामने आया है। ACN DAMOH NEWS के लिए विनोद उदैनिया की रिपोर्ट।
ये भी कुछ समय पहले हमें एक सूचना मिली है कि बटियागढ़ बस्ती में एक सिलेंडर में विस्फोट हो जाने या आग लग जाने की वजह से एक ही परिवार के पाँच व्यक्ति घायल हुए हैं। और जो अस्पताल आए थे इनमें एक बुजुर्ग महिला है, एक अधेड़ महिला है और तीन बच्चे हैं। इनको जब हम अस्पताल पहुँचे तो इनको रेफर कर दिया गया था दमोह दमोह अस्पताल रेफर अभी दमोह भर्ती हैं।